नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का pathfinder पर दोस्तों चाइना डी डॉलराइज हो चुका है दोस्तों चाइना ने total cross border trade for the month of March उसमें युवान ने डॉलर को overtake कर लिया है यह पहली बार ऐसा हुआ है याने Chinese economy अब डॉलर पर कम युवान पर ज्यादा निरभर करती है for export and import अब यहाँ पर दोस्तों कुछ economist ऐसे भी है भारत के जो कह रहें अच्छा है good news for India है वो कह रहें इंडिया अगर कुछ export करता है और बदले में उसके लिए अगर उसे युवान में भी payment लेना पड़़ा है तो कोई बुरा ही नहीं है यह युवान इस्तमाल हो जाएगा तो में क्या कर रहा है और अभी भी कुछ कमिया है जिनको बार बार economist उजागर कर रहे हैं जिन पर कहीं न कहीं हमें जिनके लिए कुछ करना है तो वो सारी बाते आज की इस class में करेंगे काफी ज्यान वर्दक class है तो अन तक जरूर देखेगा और पसंद करना बिलकुल भी ना भूलें तो आप देख सकते हैं न्यूज में आ चुका है कल का ही न्यूज है और युवान ने डॉलर को ओवर्टेक कर लिया है चाइना में उसके cross border transaction में डॉलर से ज्यादा अब युवान का इस्तमाल हो रहा है और साथ-साथ एक महीने पहले का न्यूज है करीबन तीन हफ पर है और उसने अगर अपने आपको कर लिया है तो यहां पर बहुत सारे चैलेंज भी भारत के लिए उभर रहे हैं तो आईए आची क्लास में इसी पर शर्चा करते हैं पर उससे पहले आगे बढ़ें दोस्तों 13 में को समुद्र मंतन फ्री मॉख टेस्ट है जो कि exact UPSC pattern मे हम cover कराने वाले हैं 30 April को जो हो रहा है 13 में हम shift कर रहे हैं क्योंकि बहुत सारे students कह रहे हैं बाकि exam से clash हो रहा है तो 13 में को है और actual UPSC feel आपको देने वाला है same pattern follow कर रहे है CSAT भी है same pattern पर तो exact timing follow किया जा रहा है और अच्छी बात क्या है एक लाग रुपे के prices भी है तो उसका फाइदा उठा सकते हैं but the best part is हम best quality question आपको offer कर रहे हैं यहाँ पर and not just the quality of questions जो question आपको actual exam का feel भी यह समुद्र मंतन मॉक्टस देने वाला है तो इसका फाइदा जरूर उठा लीजिए जल्दी से जाएए पिंड कॉमेंट में आपको link मिल जाएगा description box में एक link मिल जाएगा उसमें जाएं जाके समुद्र मंतन में enroll करना बिल्कुल भी ना भूलें इसके सिवा दोस्तो pathfinder batch हम ले करके आएं केवल दोस्तो revolution है 7999 रुपे में prelims में इंस क्लास के हम cover कर रहे हैं दोस्तों यूपेसी experts के द्वारा class ली जा रही है दोस्तों यहाप आपको बता देता हूं यह कीमत है यह केवल और केवल 30 अप्रिल तक है तो अगर आप यूपेसी स्टेट पीसी अन्य किसी exam के लिए प्रिपेर कर रहे हैं तो यहाँ पर जरूर कुछ जो किसी भी व्यक्ति को exam clear करने के लिए चाहिए वह आपको हम provide कर रहे हैं याने की पैसे अब आपके success के रास्ते में आड़े नहीं आ सकते केवल 7999 रुपे में यह सब्सक्रिप्शन है path code का इस्तमाल करें पी A.T.H. तो दोस्तों न्यूज में क्या है न्यूज में ह दोस्तों यूवान यूवान चायना में most widely used currency बन चुका है मार्च महिने में तो जितना भी cross border transaction चायना में हुआ है उसमें dollar को यूवान ने पचाड दिया है इतना ही नहीं दोस्तों यह पहली बार हुआ है और यह बता रहा है बीजिन किस प्रकार से अपने currency को internationalize कर रहा है दोस्तों यह कहने में अब कोई दोहमत नहीं है कहीं ना कहीं USA ने Russia Ukraine war में dollar को जिस प्रकार से विपनाइज किया उसके बाद से dollar से लोगों का भरोसा कम हुआ है और de-dollarization बहुत जो होनी natural process था जैसे जैसे American economy पीछे जा रही थी लेकिन दोस्तों इस रफ्तार से होगी वो catalyst का काम अमेरिका के weaponization of dollar ने किया है swift sanctions जो रिशिया पर लगाए थे वो हुए है तो उसका फाइदा यूआन उठा रहा है तो उसको जो cross border payment and receipts in यूआन चाइना में जो हुआ है वो पिछले महीने केवल 434.5 billion था मार्च के महीने में अगर आप देखे तो यह number बढ़के 549.9 billion ह हो गया याने एक महीने में यूआन बेस्ट cross border payment चाइना ने आप अगर देखे तो करीबन करीब 110-615 billion dollar जादा किया है जो की काफी बड़ा number है इस तरीके से अगर आप देखे तो चाइना ने जो total cross border transaction में 48.4% settlement यूआन के द्वारा किया है दोस्तों यह अगर आप देखे त तो dollar के लिए number 46.7% था और यही number पिछले महिने dollar के लिए था 48.6% याने कि yuan से ज्यादा dollar चल रहा था cut to cut था लेकिन अब yuan ने dollar को पचाड दिया है दोस्तों यह बात चायना की हो रही है जहां तक बात है international currency transaction की global currency transaction की तो जो swift का data है उसमें दिखता है कि अभी भी yuan का share बहु transaction swift के माध्यम से हो रहा है जिससे रशया को ban किया गया था रशया के काफी banks को निकाला गया था तो उसमें कहीं न कहीं आज भी dollar bagged है तो dollar आज भी global currency में इस्तमाल तो की जा रही है लेकिन de-dollarization की wave देखने मिल रही है अब आते हैं दूसरे सवाल पे क्यों कुछ इंडियन economist खुश है दोसरों कर economic perspective से देखे तो उनका ऐसा कहना है मान लीजिए हम कुछ समान बाहर बेचते हैं और उसके लिए हमें वो कहते कि हम युवान में आपको इसका settlement कर देते हैं मान लीजिए कोई समान था यकीन बस for the sake of number कहते हैं मान लीजिए वह 120 युवान equivalent इंडियन रु समान बेच रहे हैं बदले में युवान में payment भी ले ले रहे हैं तो उनका ऐसा कहना है इसके पीछे numbers वो देते हैं कि हमारा जो trade deficit है चाइना के साथ बहुत बड़ा है तो ऐसा नहीं है कि युवान हमारे किसी काम नहीं आएगा यहां पर दोस्तों जो बाते हो रही है प्यो समान मंगवाते हैं imports करते हैं तो यह 94.16 billion हम क्या करते हैं डॉलर को युवान में convert करते हैं फिर वहां से जो importer उसे देते हैं और वो समान हमें देता है तो यह युवान हमारे पास रहेगा already अगर हम समान बेच के युवान रखेंगे तो directly युवान लेके जाएंगे और इस import भी करवाना है और ऐसा नहीं लग रहा कि यह imports आने वाले साल दो साल में बहुत drastically कम होंगे राधर अगर आप numbers पर focus करें तो unfortunately यह बढ़े ही हैं घटे तो नहीं है तो यहां पर दोस्तों अगर हम purely economic sense की बात करें short term में तो surplus युवान हमारे लिए इस्तमाल हो जाएगा तो तो हमसे petroleum ले रहे हो तो बदले में हमें युवान में payment करो तो ऐसी कोई खास दिक्कत नहीं है या फिर तुम युवान में लेके हमसे समान ले लो तो कोई खास दिक्कत नहीं है उनका ऐसा कहना है लेकिन दोस्तों अगर हम युवान को global reserve currency बनने दिये तो यह हमारे लिए long term threat होने वाला है और इंडिया भी यह बात अच्छे से भारत भी यह बात अच्छे से समझता है भारत ने भी अपने banks को साफ साफ कह दिया है ट्रेडर को साफ साफ कह दिया है कि रशियन imports के लिए रशिया से अगर आप कुछ भी समान ला रहे हैं बदले में उन्हें युवान में payment आप नहीं करेंगे RBI ने भी कुछ approve कर दिया है रुपी को कहा है कि युवान युवान छोड़िये हम रुपी एप्रूफ कर रहे हैं इन अठारा देशों में इसमें अगर आप देखे तो वोटसवाना है फिजी है जमनी है गयाना है इस्रेयल है केनिया है मलेशिया है मौरिशेस है बहुत सारे देश है रश्या, ओमान, सिंगापूर, शिलंका, तंजानिया, युगांडा, यूके तो इन सभी देशों में RBI ने काया है कि आप रुपी का इस्तमाल करके ट्रेड गर लीजिए और इसको एफेक्टिव बनाने के लिए वास्ट्रो एकाउंट भ यूआन में नहीं करना है, रुपी के लिए काफी ज़्यादा यूज किया जा रहा था, पर दोस्तों यहां पे अगर इंडिया यूआन को रिप्लेस करना चाहरा है, तो आज भी बहुत बड़ा चैलेंज है, इंडिया का जो करेंसी है, भारत का जो करेंसी रुपी है, वो partially convertible है, याने मान लीजें मुझे रुपी को convert करवाना है किसी दूसरे currency में, तो टका में हम डायरटली convert नहीं करा सकते हैं, रुपी को convert करते हैं, डॉलर में फिर डॉलर से टका में, तो इस प्रकार से यह क्या होता है, partially convertible होता है, टका फिर भी शायद उसके लिए mechanism रहेगा क्योंकि पास का ही देश है लेकिन बाखी करेंसी के लिए यही मेकैनिजम है हम पहले रुपी को डॉलर में करते हैं फिर डॉलर को युवान में या येन में कर देंगे और इस तरीके से अब मुझे बताइए क्या कोई देश का सेंट्रल बैंक जैसे भारत का RBI है रसे किसी चालूम है रुपी का क्या फैदा इसको डॉलर में ही कनवर्ट करवाना है तो डॉलर रख लेगा तो ग्लोबल सिंट्रल बैंक के लिए रुपी इस वज़े से अन अट्रैक्टिव रिजर्व करेंसी बना हुआ है तो वह नहीं चाहेंगे रुपी रखना तो यह बहुत बात है capital account convertibility की यह हमारे लिए एक station नहीं है यह एक journey है यही कहा है मतलब क्या है कि हम धीरे-धीरे stages में करते जाएंगे और एक टाइम में full capital दिन में हो जाए तो पांच दिन में नहीं हो पाएगा क्योंकि economy को बहुत ज्यादा शौक की संभावना बनी रहेगी और हम नहीं चाहेंगे और इस मुश्किल घड़ी में और भी तीसरा शौक external शौक economy पर पड़े पर दोस्तों यहां पर सवाल उठता है क्या यूवान प्रॉमिसरी नोट होता है याने कि अगर सौ रुपय का नोट है तो प्रॉमिस करता है मैं धारक को वचन देता हूं कि सौ रुपय का इससे आप चाहें तो समान ले ले फिर हो चाहें तो बैंगन है तो बैंगन ले लो चाहो तो गोल्ड माइन ले लो तो यही प्रॉमिस है करें हैं ना currency की बात करें यहां पर वो सब नहीं धोका दे गई और वो छोड़ गई नहीं trust की बात कर रहें currency के terms में तो भरोसा कैसे होता है currency पर भरोसा होता है कि वो कितने असानी से आप उसको trade में ला सकते हो जैसा भी मैंने बताया रूपी को dollar में convert करो dollar को फिर दूसरे currency में convert करो तो यहां पर क्या हो रहा है तो यह free convertibility नहीं है तो यह challenge है तो वैसे ही अगर हम युवान की बात करें तो युवान पर भी trust तब होगा जब उसके पास भी capital account convertibility पूरी होगी उसकी economy liberalize होगी उसके पास free capital flow होगा वह easily tradable होगा वहाँ पर transparency होगी वहाँ के financial market regulated कम से कम हो minimal पूरे तरीके से open हो government intervention कम से कम हो regulation हो लेकिन government intervention ज्यादा ना हो regulators क्या हो independent हो highly liquid financial market हो minimal restriction हो easy convertibility हो goods move कर सके यहां पर दोस्ता आपको में एक news cutting दिखा रहा हूं Chinese billionaires keep vanishing tech banker थे चाइना के बाव fan है राधर गये थे नहीं है बाव fan Chinese tech banker थे यह banker अचानक से गायब हो जाते हैं और यह पहले banker नहीं होते हैं ऐसे कई billionaires bankers गायब होते रहते हैं चाइना में बाद में पता चलता है उनको तो arrest कर लिया गया तो चाइना में इस प्रकार से यदि bankers arrest हो रहे हैं और सरकार कहती corruption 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 तो यदि आपके banking system में इतनी corruption है तो कैसे हम कर लें आप पे भरोसा जोस्तों युवान तो कहीं से भी dollar को replace नहीं कर पाएगा अकेले क्योंकि वहां पे आज भी structural challenges है जब तक वहां पे कहीं न कहीं free flow free capital convertibility नहीं होगी fully capital convertible नहीं होगा transparency नहीं होगी तब तक युवान dollar को नहीं replace कर सकता डॉलर का अगर कुछ strength है तो वह है transparency उसकी capital account convertibility किस minimal government intervention वह सारी बाते dollar को आज भी global trade में इस्तमाल करने के लिए मजबूर करवाती हैं और जितने भी central bank से उसको as a reserve currency रखते हैं इंडिया को भी दोस्तों यह बातों पर कहीं न कहीं विचार करना चाहिए और हमें रुपी को भी युवान के तरस पर नहीं dollar के तरस पर कहीं न कहीं उसमें भी transparency होगे रहा ले करके आना चाहिए दोस्तों अमीद करता हूं आपको आज की class पसंद आई होगी तो like जरूर कीजिएगा इसके सिवा दोस्तों वापस आपको पर रिमाइंड करवा जेता हूं जल्बी से जाएं जाके description box में comment box में आपको link मिल जाएगा pathfinder batch का स्केवल 7999 रुपे में आपको हम offer कर रहे है 900 से अधिक गंटे है live classes के UPSC experts के दोरा यह batch run किया जा रहा है early bird offer है दोस्तों बस 30 April तक ही यह कीमत है उसके बाद यह दाम हम बढ़ा देंगे तो 30 April तक ही है तो make sure इसका आप फाइदा जरू ठाले end to end coverage है prelims का भी mains का भी interview का भी 40 test है prelims के 10 test है mains के 900 से अधिक गंटे live classes है faculty कौन है pathfinder की faculty है they are the experts in their own respective subjects तो वो cover करने वाले हैं तो आप निश्चिंद होके highest quality की preparation करेंगे at the lowest possible cost दोस्तों virtually आप देखें तो बहुत कम कीमत है ऐसा नहीं है कि मतलब बहुत कम है 7,999 ऐसा amount है कि अब पैसा कोई रास्ते का रोड़ा नहीं है आपके कहीं से भी preparation में कोई बाधा financial नहीं है केवल 7,999 रुपए में आपको subscription मिल रहा है इसके सिवा 13 मेको समुदर मंतन free mock test है इसका फायदा जरूर उठाए GSC sat दोनों cover कर आ रहे है actual UPC pattern, actual UPC timing, com follow करने वाले हैं और एक लाग का price भी आपके लिए हम रखे हैं तो participants इसमें जरूर enroll करें इसका भी link आपको नीचे description box में मिल जाएगा